तो चलो गाइस फाइनली ओडा सेंसी का एक महीने का ब्रेक खत्म हो चुका है और ब्रेक खत्म होती ही रिसेंट में जो चैप्टर आया 1087 उसको देखने के बाद तो लग रहा है कि ये वाला ब्रेक एकदम वर्थ इट था। तो चलो बिना कोई टाइम गवाए चलते सीधा अपने चैप्टर के ऊपर। बात करें इस वाले चैप्टर की कवर पेज की तो यहाँ पर भी हमको एक रिक्वेस्टेड कवर पेज देखने को मिल रहा है, जहाँ पर एस कैपिबारा के लिए पानी गर्म कर रहा है और उसकी सिगार भी जला कर दे रहा है। जहाँ तक लीक्स आई थी, लीक्स के अंदर हमको इस वाले चैप्टर का नाम व्हील ऑफ डी देखने को मिलने वाला था, लेकिन हर बार की तरह इस बार भी ओडा सेंसी ने सब लीक्स के ऊपर पानी फेंक दिया और यहाँ पर हमको कुछ ज्यादा ही अलग नाम देखने को मिल रहा है, जो कि है बैटलशिप बैग्स, क्योंकि इस वाले चैप्टर के अंदर हमको बैटलशिप को पंचिंग बैग की तरह यूज करते हुए दिखाया गया है। मांगा पैनल वन के अंदर हमको नेवी शिपयार्ड का एक सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर दो बड़ी बड़ी बैटलशिप को किसी ने पंचिंग बैग की तरह यूज करा था, जहाँ पर एक नेवी ऑफिसर दूसरे ऑफिसर से पूछता है कि ये किस महारथी का काम है जिसने इन बड़ी बड़ी बैटलशिप्स को पंचिंग बैग की तरह यूज करा है। जहाँ पर नेवी वाला बंदा बोलता है कि वाइस एडमिरल गार्प, जो कि अपने यूथ से इस वाले शिप को एक पंचिंग बैग की तरह यूज कर रहे हैं और एक तरीके से वो उनके लाइफ का एक डेली रूटीन बन चुका है और वो डेली इस वाले शिप को एक पंचिंग बैग की तरह यूज करते हैं। जहाँ पर दूसरा ऑफिसर उससे पूछता है कि राइट वाली तो गार्प की है, लेकिन सेकंड वाली का क्या। जहाँ पर हमको पता चलता है कि जो सेकंड वाली बैटल शिप है वो है आओकिजी की, जो कि गार्प के साथ यहाँ पर ट्रेनिंग करता था, एक जो कि स्टार्टिंग के दिनों में गार्प का चला था। लेकिन बैटलशिप को पंचिंग बैग की तरह यूज करने के लिए यहाँ पर उन लोगों ने कुछ रूल्स बनाए थे, जहाँ पर किसी भी डेविल फ्रूट का यूज नहीं करना है, ना ही किसी हाकी का यूज करना है। इसका मतलब नॉर्मल पंच करके इन लोगों ने पूरी की पूरी बैटलशिप का ऐसा हाल कर दिया था। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है पायरेट आइलैंड पे, जहाँ पर हम देखते हैं कि गार्प ने सानवान वुल्फ इतने बड़े बंदे को पूरा का पूरा पानी के अंदर फेंक दिया है, जहाँ पर वो आधा समंदर के अंदर डूब चुका है। जहाँ पर बाकी पायरेट चिल्लाते बोलते कि जल्दी से उसको बाहर निकालो, इसका मतलब उसने भी कोई डेविल फ्रूट खाया है। क्योंकि मजे की बात है कि गार्प ने उसको पूरा उल्टा करके समंदर के अंदर डुबा दिया, जहाँ पर उसकी मुंडी नीचे और आधा शरीर उसका पानी के ऊपर है। उसके बाद हम देखते हैं कि वास्को शॉट दारू पी के गार्प के ऊपर एक फ्लेम अटैक कर देता है, लेकिन गार्प भी कुछ ज्यादा ही शाना रहता है और नीचे पड़े हुए पायरेट्स को उठा के उनको अपनी शील्ड की तरह यूज करता है, उनमें आग लग जाती है। भाई पहली गार्प ने आधा आइलैंड तो डिस्ट्रॉय कर ही दिया था। उसके बाद सारे पायरेट चिल्लाने लगते हैं कि भाई क्या भाई तो पूरा का पूरा आइलैंड डिस्ट्रॉय करना चाहता है, और बोलती है कि अगर ये वाला आइलैंड जल गया तो कैप्टन टीच हमको जिंदा नहीं छोड़ेंगे। और सारे पायरेट्स यहाँ पर बोलते हैं कि हम नंबर्स में ज्यादा है, फिर भी एक बंदा हम पे भारी पड़ रहा है, क्योंकि बाकी सारे नेवी के बंदे और प्रिजनर सारे के सारे शिप के अंदर जाके बैठ चुके थे और सारे गार्प को बुला रहे थे कि आ जाओ यहाँ से हमको निकलना है जल्दी से जल्दी। जहाँ पर गार्प कोबी और बाकी मरीज को बोलता है कि जल्दी से यहाँ से निकल लो, यहाँ पर हमारा काम खत्म हो चुका है। ये वाला आइलैंड अपने नाम को सच में जस्टिफाई कर रहा है, क्योंकि इतने सारे पायरेट्स के ऊपर भर के रखे, इनका कोई एंड he नहीं है। गार्प और सारे मरीज निकल ही रहे थे, तभी आओकिजी उठ के खड़ा होता है बोलता है मैं इतनी आसानी से आपको नहीं जाने दूंगा। जहाँ पर हम नेक्स्ट पैनल में देखते हैं कि हेलमेपो, ग्रस, कोबी और गार्प सारे के सारे मरीन एक साथ खड़े हो चुके हैं। जहाँ पर हेलमेपो बोलता है कि मुझे पहले से यहाँ से भाग जाना चाहिए था, अभी तो हमारी वाट लगने वाली है। और कोबी बोलता है कि हमको इन टाइटैनिक कैप्टन को इतने हल्के में नहीं लेना चाहिए, लोग काफी ज्यादा खतरनाक है। जहाँ पर ग्रूस गार्प को बोल रहा होता है कि मैं भी तो फ्यूचर हूँ ना मरीन का, क्योंकि आइलैंड पे आने के बाद में जब गार्प ने बोला था कि कोबी तू मरीन का फ्यूचर है, इसीलिए वो भी पूछ रहा था कि मैं भी तो फ्यूचर हूँ ना, लेकिन गार्प एक तरीके से उसको इग्नोर कर लेता है। जहाँ पर गार्प कुजान को बोलता है कि तुझे फिर से फाइट करनी है क्या। जहाँ पर नेक्स्ट पैनल में गार्प तीनों को ऑर्डर देता है कि यहाँ से जितना जल्दी से भाग सकते हो यहाँ से भागो और कुछ भी करना बस मरना नहीं, सीधा शिप की तरफ भागो। और वहां से कोबी भाग ही रहा होता है तब वो देखता है कि अभी भी एक लड़की को पायरेट्स ने पकड़ के रखा है। तभी कोबे उस वाली लड़की को बचाने जाता है, लेकिन उसको पता नहीं होता है कि एक ट्रैप रहता है। बेसिकली वो जो लड़की रहती है वो भी एक पायरेट ही रहती है। उसके बाद हम नेक्स्ट पैनल में देखते हैं कि गार्प ने कोबी को धक्का दे दिया और एकदम से उसके सामने आ चुका है, जहाँ पर शिरियो गायब हो गए अपनी कटाना गार्प के आर पार कर देता है। उसके बाद भी जब शिरियो गायब था गार्प एकदम से उसको पकड़ के एकदम से जमीन में पटक देता है और गार्प बोलता है कि ईट दिस, लेकिन इतना डैमेज होने के बाद भी शिरियो हंस रहा होता है क्योंकि उसने गार्प को कुछ ज्यादा ही ब्रूटली डैमेज कर दिया होता है। भाई उसने एकदम से पूरी की पूरी कटाना गार्प के आर पार कर दी थी, जिसकी वजह से गार्प को कुछ ज्यादा डैमेज पड़ जाता है। उसके बाद हम नेक्स्ट पैनल में देखते हैं कि कोबी बोलता है कि सारे की सारी गलती मेरी है, तुम मुझे बचाने आए थे और मेरी चक्कर में तुम्हारा ये हाल हो चुका है। लेकिन गार्प उसे बोलता है कि उसका मेन टारगेट तो मैं ही था, मुझे कुछ भी नहीं हुआ है, तुम सीधा शिप की तरफ भागो। उसके बाद हम नेक्स्ट पैनल में देखते हैं कि सारे के सारे पायरेट एकदम से खुश हो चुके हैं और वो बोल रहे कि गार्प अभी काफी ज्यादा डैमेज है और उसको एकदम से टेक डाउन करना काफी ज्यादा ईजी होने वाला है। और सारे बोलते हैं कि जाओ गार्प को मार दो, जो भी गार्प को टेक डाउन करेगा उसको थ्री बिलियन बाउंटी मिलेगी, जो कि क्रॉस गिल्ड ने सारे के सारे एडमिरल्स पे रखी है। उसके बाद हम देखते हैं कि कुजान आ चुका है और वो सारे के सारे पायरेट्स को बोलता है कि अगर तुम गार्प के हाथ पैर भी बांध दोगे तभी तुम जैसे लोग इसको हरा नहीं पाएंगे। उसके बाद जब कुजान अपना आइस ग्लव अटैक कर ही रहा होता है तब हमको एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है, जहाँ पर हमको गार्प और आओकोजी का यंगर वर्जन दिखाया जाता है, जहाँ पर आओकोजी गार्प को बोल रहा होता है कि मुझे ट्रेन करो, लेकिन गार्प आओकोजी को मना कर देता है। वो बोलता है कि मुझे मेरा फ्रीडम प्यारा है, जा किसी और नेवी के बंदों से सीख ले। वहाँ पर आओकोजी गार्प को बोलता है कि जितना बाकी बंदे लोग मुझे सिखा सकते थे वो सारे के सारे उन लोग ने सिखा दे, अब मैं रेडी हूँ नेक्स्ट लेवल के लिए। उसके बाद जैसे तैसे करके गार्प ट्रेनिंग के लिए मान जाता है और वो दोनों मिलकर ट्रेनिंग करने लग जाते हैं, जहाँ पर गार्प आओकोजी को सारे रूल्स बता देता है कि ट्रेनिंग के अंदर तुमको हाकी का यूज नहीं करना है। वहाँ पर आओकोजी बोलता है कि मैं चाहे तो भी हाकी यूज नहीं कर सकता, इसका मतलब उस टाइम आओकोजी को हाकी यूज करना नहीं आता था। उसके बाद हम नेक्स्ट पैनल में देखते हैं कि गार्प आओकोजी को बोल रहा होता है कि, कि मेरे बेटे ने रेवोल्यूशनरी आर्मी ज्वाइन कर लिया है और मेरा ग्रैंडसन पायरेट किंग बनने का बोल रहा है। जहाँ पर आओकोजी गार्प को बोलता है कि ये सारी चीजें तुम मुझे क्यों बता रहे हो। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है प्रेजेंट में, जहाँ पर कुजान और गार्प एक दूसरे को इतना जोर से पंच मारते हैं कि उनके हाकी के क्लास की वजह से आधा आइलैंड डिस्ट्रॉय हो जाता है और दोनों के दोनों बहुत ज्यादा दूर जाके गिर जाते हैं। जहाँ पर हम गार्प को देखते हैं कि वो कुछ ज्यादा इंजर्ड हो चुका है और उसके बाद पिजारो बोलता है कि तुमको क्या लगता है तुम लोग इस वाले आइलैंड से दूर जा पाओगे, तुमको क्या लगता है कि तुम उस वाले शिप के ऊपर सेफ हो क्योंकि तुम दूर जा रहे हो। वहाँ पर वो बोलता है कि तुम लोग ने मेरे आइलैंड आइलैंड फ्रूट के पावर को अंडर एस्टिमेट करा है। उसके बाद आओलो पिजारो अपने आइलैंड आइलैंड फ्रूट का यूज करके अपने हाथ को एकदम से बड़ा कर लेता है और वो बोलता है कि जब जब मैं न्यूज़पेपर पढ़ता हूँ मुझे हर जगह बस ब्लैक बियर्ड का नाम देखने को मिलता है और अब मैं भी चाहता हूँ कि हर कोई बंदा हमारे बारे में जाने, इसलिए कल के पेपर की हेडलाइन ये रहेगी कि वाइस एडमिरल गार्प अपनी एलीट टीम को लेकर बचाने आया था कैप्टन कोबी को, लेकिन उसको पायरेट आइलैंड के ऊपर ही खत्म कर दिया गया और उसे खत्म करने वाला और कोई नहीं बल्कि कैप्टन है ब्लैक बियर्ड के फोर्थ शिप का। जहाँ पर हम देखते हैं कि आओलो पिजारो अपने हाथ को बड़ा करके शिप को डुबाने वाला ही होता है।
उसके बाद हमको कोबी और गार्प का पैनल दिखाया जाता है, जहाँ पर गार्प को ज़्यादा ही घायल है वहाँ पर कोबी बोल रहा है कि मत करो, वहाँ पर इनोसेंट सिविलियंस है उस वाले शिप के ऊपर। उसके बाद हमको इस वाले चैप्टर का सबसे लास्ट वाला पैनल दिखाया जाता है, जहाँ पर गार्प को ज़्यादा इंजर्ड होकर पड़ा है और वो कोबी को बोल रहा है don't lose your head justice will prevail. और इसी लास्ट पैनल के साथ में वन पीस का चैप्टर 1087 खत्म होता है। तो आपको क्या लगता है कि गार्प सच में इस वाले फाइट के अंदर मारा जाएगा? वैसे बात करें तो लास्ट वाले पैनल के अंदर गार्प यहाँ पे बेहोश नहीं हुआ था, इसका मतलब वो बस इंजर्ड है। ये सारी चीज़ तो हमको नेक्स्ट चैप्टर में ही पता चलेगी, तो उसके लिए तो हमको वेट करना ही पड़ेगा।